नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। भारत और श्रीलंका के बीच खेले गए दूसरे टेस्ट मैच की मेजबानी करने वाले बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम की पिच को ICC ने average यानी कि औसतन से भी नीचे का करार दिया है। आपको बता दें कि भारत ने दूसरे टेस्ट मैच में श्रीलंका से 238 रन से जीत हासिल की थी। यह टेस्ट मैच 12 मार्च से शुरू हुआ था, 16 मार्च तक इसे चलना था, लेकिन मैच तीन दिन के भीतर ही खत्म हो गया था। इस मैच की अगुवाई इसी मैदान ने, इसी पिच ने की थी। तो अब ICC ने यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इस पिच को औसत से भी नीचे का दर्जा दिया है। इसके अलावा ICC ने पिच को एक डिमेरिट अंक भी दिया है। ICC की तरफ से मैच रेफरी जवागल श्रीनाथ ने कहा कि पिच में पहले दिन काफ़ी टर्न मिल रहा था, हालांकि बाद में सुधार होने लगा, लेकिन मेरे मुताबिक बल्ले और गेंद के बीच समान मुकाबला देखने को नहीं मिला। आपको बता दें कि श्रीनाथ ने बीसीसीआई को रिपोर्ट भेज दी है। दरअसल किसी भी इंटरनेशनल मैच के बाद ICC पिच और आउटफील्ड की जांच करती है, जिसमें यह देखा जाता है कि क्या मैच करवाने के लिए पिच को उसी बेहतर तरीके से तैयार किया गया था या नहीं, उसी स्थिति को मापा जाता है और इसी के बाद मेरिट या डिमेरिट अंक दिए जाते हैं। लेकिन जब भारत और श्रीलंका के बीच खेले गए दूसरे टेस्ट मैच की मेजबानी करने वाले एम चिन्नास्वामी स्टेडियम की पिच की रिपोर्ट को तैयार किया गया, तब पाया गया कि मैच के हिसाब से पिच अनुकूल नहीं थी, इसी वजह से उसे एक डिमेरिट अंक दिया गया है। आपको बता दें कि अगर ICC पिच को घटिया या खेल के योग्य नहीं मानती तो उसे तीन या पाँच डिमेरिट अंक भी मिलते हैं। ऐसे में मैदान पर एक साल तक कोई भी इंटरनेशनल मैच नहीं कराया जाता, उस पर बैन लग जाता है। अगर किसी पिच को 10 डिमेरिट अंक मिलते हैं तो उस पर दो साल तक कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मैच आयोजित नहीं कराया जा सकता है। आपको बता दें कि इससे पहले 2017 में भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए मैच के बाद भी ICC ने इस पिच को औसत से कम आंका था और अब श्रीलंका और भारत के बीच खेले गए मैच के बाद भी इसे एक डिमेरिट अंक दिया गया है और औसत से नीचे का करार दिया गया है। आप क्या कुछ सोचते हैं इसके बारे में, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।